तो हम तो इतना घर में रोने लगे, दो दिन तक सही से हमको खाना हमको अच्छा नहीं लग रहा था, क्या बता सकते हैं।
हम्म। हम्म।
नहीं, माँ माँ होती है, बाप मर जाएगा तो माँ केरौनी कर कर भीख मांग कर कैसे भी खिला लेगी।
हम्म। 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 हम्म।
एक माँ मर जाती है तो बच्चे के ऊपर क्या गुजरता है वो नहीं बता सकते सर।
हम्म। हम्म।
नामी गामी वो लेडीज़ थी, बहुत लेडीज़ देखती है मेरे मोहल्ले में, हर एक लेडीज़ जो है ना, हर एक लेडीज़ और बच्चे भी सब लोग बोलते थे अरे मालती इस दुनिया में नहीं है।
हम्म।
और कितना लेडीज़ मेरे आजू बाजू वाले रोते हैं उनको वीडियो देख।
हम्म। हम्म। मित्रों नमस्कार, हमारी मौजूदगी है संत कबीर नगर में और संत कबीर नगर उमरी कला गांव में। उमरी कला गांव Malti Chauhan का गांव है, पैतृक निवास है। शादी उनकी काली जगदीशपुर में होती है। जिस तरीके की घटना Malti Chauhan के साथ घटित होती है अब इस दुनिया में नहीं है और आज उनके मौत के बाद आज सोलहवां दिन है, उनकी सोलहवीं है। ब्रह्मभोज से संबंधित यहाँ पे तमाम लोग आएंगे और इनके पिता ने अपील भी की थी कि जो भी मालती के चहेते हों, जो मालती को चाहते हों, मालती को प्यार करते हों, मालती को पसंद करते हों, वो उनके ब्रह्मभोज में श्रद्धांजलि सभा में ज़रूर सम्मिलित हों। और तमाम लोग आए हैं। एक बार मूव करके दिखाइए कि सैकड़ों की भीड़ है, ये हज़ारों में तब्दील हो जाएगी। तमाम लोगों के सवाल हो जाते हैं कि Malti Chauhan 21 वर्ष की आयु में, 21 वर्ष की उम्र में इतनी फेमस हो जाती हैं कि करोड़ों दर्शक उनके हो जाते हैं और इसका जीता जागता आपको सबूत दिखाई देता है। ये जो लोग हैं ये कोई यहाँ के इस जिल, इस ज़िले के स्थानीय निवासी नहीं हैं। इसी में से कुछ लोग हज़ारों किलोमीटर की यात्रा तय करके आते हैं तो कुछ लोग सैकड़ों किलोमीटर की। अभी हमारे साथ जो महिला हैं ये मुंबई से सफ़र करके आई हैं Malti Chauhan के यहाँ। Malti Chauhan को कहीं ना कहीं ये देखती रही होंगी, उनसे कुछ सीखती रही होंगी। एक बात और जान लीजिए कि Malti Chauhan जैसे क्रिएटरों को देख करके, Malti Chauhan को देख करके लाखों लोग ऐसे होंगे जो सोशल मीडिया पे काम करना प्रारंभ किए। उन्हीं में से एक ये भी हैं, बातचीत करेंगे, क्या कहेंगे?
मेरा नाम है सितारा की ज़िंदगी सात सौ छियासी और बम्बई से आए हैं हम मालती को लड़का से मिलने के लिए, खास करके इबराज से।
हम्म। हम्म, मालती से कभी मुलाकात हुई थी?
जी नहीं सर, कभी मुलाकात नहीं हुआ था, मगर फरवरी में हम उनसे खास करके मिलने के लिए भी हम सोचे थे कि मिलेंगे उनसे, कुछ भी हो जाए उनसे मिलेंगे।
हम्म।
कितना गरीब लोग का, जितना गरीब था छोटे से लेकर बड़ा वो कर दिए थे।
हम्म। हम्म।
तो हम भी सोचे थे कि हमको भी मदद वहाँ से मिलेगा।
हम्म।
तो हम
मतलब छोटे छोटे लोगों को सपोर्ट करके बड़ा किए, हम्म।
बहुत बहुत बड़ा किए। तो हम भी सोचे कि उनको यहाँ जाएंगे तो हमको भी कुछ मदद मिलेगा, मगर अब इस दुनिया में नहीं है बेचारी, तो उनको लड़का से मिलने के लिए आए हैं, खास करके इबराज से मिलने के लिए आए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
छोटे छोटे क्रिएटरों को सपोर्ट करती थी, कहीं ना कहीं कुछ आप सीखी होंगी मालती से?
बहुत सपोर्ट करती थी। जी जी, उनसे हम बहुत सीखे, बहुत।
हम्म।
वीडियो कैसे बनाना है, कैसे चलना है, वो हम बहुत सीखे उनसे।
हम्म।
जी सर, बहुत सीखे उनसे।
महज इक्कीस वर्ष की उम्र में वो जो है इस दुनिया को अलविदा कह देती हैं।
वो फेमस हो गए, बहुत फेमस भी थी वो और नामी गामी वो लेडीज़ थी।
हम्म।
बहुत लेडीज़ देखती है मेरे मोहल्ले में, हर एक लेडीज़ जो है ना, हर एक लेडीज़ और बच्चे भी सब लोग बोलते थे अरे मालती इस दुनिया में नहीं है।
हम्म।
और कितना लेडीज़ मेरे आजू बाजू वाले रोते हैं उनको वीडियो देखकर कि बहुत अच्छा लेडीज़ थी।
हम्म। हम्म। मालती मालती के इस दुनिया के से जाने की खबर जब आपको प्राप्त होती है तो क्या लगता है आपको, सही है या गलत?
मेरे को ऐसा लगा था ना सर कि झूठ है।
हम्म।
हाँ, एक दिन पहले क्योंकि उनको वीडियो हम देखे थे अच्छा खासा, तो हमको ऐसा लगा।
हम्म।
फिर नौ बजे मोबाइल जब चालू करके देखे तो मेरे को लगा कि झूठ है।
हम्म।
फिर दूसरा दूसरा चैनल पर गए, आपको भी चैनल पर गए और सब किसी किसी को चैनल पर गए तो ये हकीकत था।
हम्म। हम्म।
फिर भी हमको ऐसा नहीं लग रहा था कि हो सकता है।
हम्म। हम्म।
जब धीरे धीरे चैनल पे
इन लोगों का जब विवाद प्रारंभ होता है एक सप्ताह या दस दिन पहले से, घटना के दस दिन पहले से, तो कुछ अफवाह खबरें भी चल रही थी कि vishnuraj नहीं रहे, मालती नहीं रही, अर्जुन नहीं रहे, तो ऐसे में कैसे यकीन होता है?
सब झूठ था, सब झूठ था।
हम्म।
मगर ये भी जो बना था उनका कोई मीडिया वाले ही भाई आकर वीडियो बनाए थे कि मालती इस दुनिया में नहीं, तो ये बात के हम यकीन नहीं कर रहे थे कि सही में झूठ हो सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मगर सब लोग के चैनल पर गए, बहुत लोग के चैनल पर, तो सच बात निकल गया कि मालती।
हम्म।
तो हम तो इतना घर में रोने लगे, दो दिन तक सही से हमको खाना हमको अच्छा नहीं लग रहा था, क्या बता सकते हैं।
हम्म। हम्म। इस मामले को देख करके किस नतीजे पे आप पहुंचती हैं, किसे दोषी मानती हैं?
देखिए इसमें तो राधिका दोषी भी है, तो अर्जुन भी है और उनका पति, और जो वीडियो वायरल किया है उनका रिकॉर्डिंग झूठ का हो या सच का हो तो हम लोग नहीं जानते, मगर रिकॉर्डिंग जो किए उनको भी सज़ा होना चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
इसमें तो हम बोलते चार लोग का नाम है, चारों को सज़ा होना चाहिए।
अर्थात मालती के पिताजी जो आरोप लगा रहे हैं उसमें जनता का, जनता में से आप भी एक हैं, जनता का जो व्यू है, जनता जो डिसीजन लेती है वो सही है।
वो सही लगा रहे। जी सर, उनका पिताजी बोल रहे हैं वो सच बोल रहे हैं।
हम्म। हम्म।
और कातिल कहीं भी हो, तीन अभी बचा हुआ है, कहाँ छुपा हुआ है, प्रशासन को जल्दी से जल्दी कार्रवाई करना चाहिए, क्योंकि एक मालती के साथ में हुआ है, ऐसा हज़ार मालती को साथ में हो सकता है।
हम्म। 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 हम्म।
इसके
तो उनके पिता जो भी आरोप लगा रहे हैं उसमें सत्यता है।
जी जी सर जी,
हम्म। दहेज उत्पीड़न का केस लगा हुआ है।
वो नहीं पता हमको, नहीं मालूम।
हम्म।
तो कार्रवाई होना चाहिए सर, बस इतना ही।
हम्म। ये कहाँ के निवासी हैं?
हम बिहार से हैं, बिहार से और रहने वाले बम्बई से।
हम्म। हम्म।
बम्बई में रहते बच्चे लोग के पढ़ाई लिखाई बम्बई कराते हैं।
हम्म।
हाँ,
यहाँ आने में तो बड़ी कठिनाई हुई होगी।
बहुत कठिनाई हुई है, बहुत।
हम्म। हम्म।
बस आप लोग से ही मिलने आ गए, इबराज से भी मिलने आ गए।
हम्म।
बस मेरा चैनल को आप लोग सपोर्ट कीजिए।
अच्छा, यहाँ पे एक बड़ा सवाल ये भी खड़ा होता है कि बिना माँ का बच्चा है, पिता जेल में है, पालन पोषण कैसे होगा?
सितारा के माँ माँ होती नहीं, माँ माँ होती है, बाप मर जाएगा तो माँ केरौनी कर कर भीख मांग कर कैसे भी खिला लेगी।
हम्म। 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 हम्म।
एक माँ मर जाती है तो बच्चे के ऊपर क्या गुजरता है वो नहीं बता सकते सर, क्योंकि मेरे पास भी अब तो खैर ऊपर वाले से सभी लोग दुआ करें कि बच्चे को कैसे उनको हिम्मत दे ऊपर वाले बच्चे को, बस।
हम्म। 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 तो कैसे पालन पोषण होगा? हम्म। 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 हम्म।
और।
तो ये महिला बिहार की निवासी हैं और मुंबई में रहती हैं। मुंबई से देखती हैं जब ये वीडियो को कि Malti Chauhan अब इस दुनिया में नहीं रही, तो कहीं ना कहीं मिलने की जो इनकी इच्छा थी वो आज चल कर के आई हैं, उनके बेटे से मिल रही हैं। और यहाँ पे एक ये भी सवाल खड़ा कर रही हैं कि बिना पिता के माँ बच्चे को पाल लेती है, लेकिन बिना माँ का बच्चा पालना बड़ा मुश्किल होता है। इस मामले से संबंधित आपकी क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में नई खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।